Hey guys, hello friends, कैसे हो दोस्तों? आशा करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं, बिना देरी करे बहुत ही खास वीडियो होने वाली है। आज हम बताएंगे who will you marry and when, Apki Shaadi Kisase aur Kab होने वाली है, लव और अरेंज। तो चलिए देखते हैं क्या होने वाला है दोस्तों। आज की इस वीडियो में आपको आपके माइंड के डाउट्स क्लियर हो पाते हैं या नहीं। बहुत खास वीडियो है, इसे अंत तक देखें। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स में राधे राधे लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो की शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर आपको देखिए दो कार्ड दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट कार्ड में जनवरी से लेकर जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर, नवंबर मंथ है और सेकंड कार्ड में फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर मंथ है। तो दोनों कार्ड में से जिस भी मंथ में आपका बर्थ डेट आती है, आपके लवर्स की बर्थ डेट आती है, तो वो कार्ड आप चूज़ कर लीजिए, फर्स्ट या सेकंड। उसके बाद हम देखेंगे कि आपकी मैरिज किससे होगी, जिससे सोच रहे हैं उससे होगी या नहीं होगी, और अगर होगी तो कैसी रहेगी, क्या रहेगा, कब होगी, ये सब हम आज इस वीडियो में समझेंगे। तो प्लीज़ कोई एक कार्ड चूज़ कर लीजिए। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं वीडियो की। हर हर महादेव का नाम लेकर के देख लेते हैं टेरो कार्ड और यूनिवर्स आपको क्या संकेत देने वाले हैं, कहीं आपके माइंड के डाउट पूरे भी होते हैं या नहीं। तो शुरुआत कर लेते हैं दोस्तों, जल्दी से चूज़ कर लीजिए। नंबर फर्स्ट कार्ड जिसने भी चूज़ करा है, यानी कि उसमें जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर और नवंबर महीना है, तो आपसे कह दें दोस्तों बहुत बहुत बधाई हो। जी हाँ दोस्तों, बता देते हैं ट्वेंटी थर्ड से लेकर थर्टी के बीच में आपकी शादी होने के आसार टेरो कार्ड बता रहा है। थर्टी से पहले पहले अप्रोक्स आपकी शादी होनी ही चाहिए। इसी के साथ आप बहुत ही पॉजिटिव इंसान हैं, बहुत अच्छा सोचते हैं सभी के लिए। आपकी राय हमेशा सभी के लिए अच्छी होती है, लेकिन लोग हमेशा आपको नेगेटिव मिलते हैं। कोई भी आपको आपके जैसा व्यक्ति नहीं मिलता, मतलब कि आप हमेशा दूसरों के विश्वास पर कायम रहते हैं, दूसरों की उम्मीदों पर कायम रहते हैं, लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं हो पाता। आप दिखने में ठीक है, लेकिन दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं। ना आप ज़्यादा स्मार्ट हैं, ना ही ज़्यादा आप तड़ तड़क भड़क में विश्वास रखते हैं, ना ही ज़्यादा आप ग्लैमर में विश्वास रखते हैं। आपको ज़्यादा फैशनेबल रहना पसंद नहीं है, बहुत ही सिंपल सोबर रहते हैं, लेकिन बहुत अच्छे इंसान हैं। आपके साथ जिस भी व्यक्ति की शादी होगी या जिससे आप शादी करेंगे वो हमेशा खुश रहेगा, क्योंकि आप विश्वास रखते हैं हर रिश्ते में, आप समझते हैं सामने वाले को। आपके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी है कि विश्वास करना और किसी इंसान को हमेशा पॉजिटिव समझना, चाहे वो नेगेटिव ही क्यों ना हो, लेकिन आप उसकी हर एक बात को पॉजिटिव लेते हैं। ये आदत आपके अंदर बहुत अच्छी है। तो हमने एज तो आपको बता दी कि थर्टी से पहले पहले आपकी शादी हो जाएगी। इसी के साथ आपकी शादी किससे होगी, तो जिस किसी को भी आप पसंद करेंगे।
अठारह की एज में आपको एक स्कूल टाइम्स पे कोई पसंद आएगा, उनसे आपकी शादी नहीं हो पाएगी, लेकिन फिर बीस के बाद कहीं जॉब के लिए आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको कोई पसंद आएगा, उससे आपकी शादी नहीं हो पाएगी। लेकिन फिर थर्ड जो लव आपका रहेगा, जिससे आपको बहुत ही सच्चा प्यार होगा, जहाँ आपको मैच्योरिटी आएगी और वहीं आपकी शादी होगी, वो शादी लव मैरिज भी हो सकती है, अरेंज मैरिज भी हो सकती है। लेकिन पहले के कोई भी दो पर्सन जो आपने पसंद करे हैं उनसे आपकी शादी नहीं हो पाएगी, लेकिन थर्ड पर्सन जो आपको पसंद आया है वो ज़रूर आपकी लाइफ में आएगा और उसी से आपकी शादी होगी और बहुत अच्छी टिकेगी आपकी शादी लाइफ टाइम तक। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बहुत अच्छा इंसान आपको मिलेगा, केयरिंग हस्बैंड मिलेगा, लाइफ में आपकी हमेशा केयरिंग करेगा। और इसके साथ जिस व्यक्ति से भी आपकी शादी होगी उस व्यक्ति के सारे दुख दर्द, उसकी सारी तकलीफ़ें आपके चरण कमल से ही दूर हो जाएगी, यानी कि आपके जो पाँव रहेंगे उस व्यक्ति के सारे भाग्य को खोल कर रख देंगे, आपकी किस्मत उसकी पलट देंगे। सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं। सेकंड नंबर का कार्ड फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर जिसने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं भैया who will you marry and man, मतलब Apki Shaadi Kisase aur Kab होने वाली है। तो देखिए आपकी शादी का जो सही समय दिख रहा है अभी फ़िलहाल में 21 से लेके 25 तक का समय दिख रहा है। हो सकता है 26 तक भी आपकी शादी अप्रोक्स हो जानी चाहिए, अगर फिर नहीं होती है तो 30 के बाद ही आपकी शादी होती है। इसके साथ ही बहुत अच्छा समय है, बहुत ही सीधे इंसान है, धार्मिक इंसान है, धर्म के प्रति बहुत विश्वास रखते हैं और कहीं ना कहीं रोमांटिक भी हैं, प्यार को लेकर बहुत ज़्यादा उतावले रहते हैं। अगर किसी को वचन दे दिया, किसी को समय दे दिया तो उसे पूरा कर कर ही रहते हैं, वादा खिलाफ ही नहीं है, वादे हमेशा निभाते हैं। बेवफा भी नहीं कह सकते आपको, क्योंकि आपने हमेशा वफा निभाई है, हमेशा आपने सच्चा प्यार करा है। लेकिन अगर आपकी लाइफ में हम बोलेंगे आपकी शादी किससे होगी तो पूरे पूरे लव मैरिज के चांसेस है, आपकी पसंद की ही शादी होगी, जिससे भी आप पसंद कर रहे हैं, पसंद की इंटरकास्ट भी आपकी शादी हो सकती है, तो बिल्कुल टेंशन ना लें। करियर भी आपका बेस्ट होने वाला, पर्सनालिटी तो आपकी गुड है, लुकिंग वाइज भी आप बहुत अच्छे दिखते हैं, कैरेक्टर आपका बहुत खास है, टाइमिंग आपका बहुत अच्छा चल रहा है और आगे भी चलेगा। 25 के बाद आपकी लाइफ में बहुत खास परिवर्तन आएगा आपके जीवन में, या तो कोई व्यक्ति आ सकता है या फिर हो सकता है आपकी लाइफ में आपकी शादी हो किसी से, तो उस व्यक्ति के आने से कहीं ना कहीं आपके जीवन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आएगा। तो टेंशन ना लें, आपकी शादी उसी व्यक्ति से होगी जिस व्यक्ति से आप प्यार करते हैं, जिसको आप समझते हैं, जो आपको समझता है, कहीं ना कहीं उसी के साथ आपकी मैरिज होने वाली है। और एक चीज़ और बता दें दोस्तों कि जो आपका नेचर है थोड़ा उतावला है, बहुत ज़्यादा गुस्से वाला है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन है, तो ये थोड़ा सा आपको वैवाहिक जीवन में दिक्कत दे सकता है। इसलिए अपने नेचर को थोड़ा कंट्रोल में करें, थोड़ा गुस्से को कंट्रोल में करें, थोड़ा पॉजिटिव होने की कोशिश करें और इसी के साथ आपको थोड़ा सा अपने नेचर में बदलाव करना होगा, थोड़ा समझना होगा, क्योंकि देखिए जब तक आप समझ नहीं पाएंगे सामने वालों को, आप हमेशा बोलने की ज़्यादा इच्छा रहती है, आपकी सुनने की आदत आपको कम है, तो थोड़ा सुनने की आदत भी डालें, लोगों की भावनाओं को भी समझें कि आखिर वो कहना क्या चाहते हैं। जब तक आप ये नहीं समझेंगे तब तक आप हमेशा कन्फ्यूज़न में ही रहेंगे और हमेशा अनादर होता रहेगा आपका। इसलिए आप चाहते हैं कि आपको सम्मान मिले, आदर सत्कार मिले, तो लोगों को सुनने की आदत भी आपको डालनी होगी। तो टेंशन ना लें, शादी उसी से होगी जिससे आप प्यार करते हैं। लेकिन इतना बता दें कि ट्वेंटी वन के बाद ही मैरिज होगी, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना लें। ट्वेंटी वन के बाद ही आपके जीवन में जो व्यक्ति आएगा वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ख़ास होगा। उसके पहले अगर कोई आया है तो आपको ट्वेंटी वन तक शादी नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखना। ट्वेंटी वन के पहले अगर आपने शादी कर ली तो कहीं ना कहीं उस शादी में दिक्कतें आ सकती है, वो शादी टूट भी सकती है। इसलिए बहुत ध्यान से शादी को करिएगा। बहुत घर वालों की रजा मर्जी के बिना शादी मत करिएगा। बड़े बुज़ुर्गों का आशीर्वाद लेकर अगर आप इक्कीस के पहले भी शादी करेंगे तो वो शादी सक्सेस होगी, लेकिन ज़रूरी है घर के बड़े बुज़ुर्गों का आशीर्वाद लेना। कोशिश करना कि ट्वेंटी फर्स्ट के बाद ही हो। तो चलिए, वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखे, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।